हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। तो कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा है कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। प्रार्थना है ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें। तो चलिए आज की वीडियो में हम बात करेंगे कुछ खास और कुछ महत्वपूर्ण, कुछ स्पेशल बातें जो आपके लिए काफी जरूरी है, काफी महत्वपूर्ण है। तो आज की वीडियो हमारे लिए बहुत जरूरी है। प्लीज आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत ध्यान से समझिएगा। आज की वीडियो में हम कुछ खास आपको बताने वाले हैं जो शायद आपने पहले कभी नहीं सुना होगा, इसलिए प्लीज आप वीडियो को बहुत ही ध्यान से सुनिए।
चलिए जल्दी से स्क्रीन पर आपको सबसे पहले तो दो फुल दिखाई देंगे, नंबर वन पे पिंक, नंबर टू ग्रीन। इन दोनों नंबर में से जो भी नंबर आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करें, जो आपको अच्छे लग रहे हो, अपने पितृ का नाम लेकर के जल्दी से उसे चूज कर लेने। उसके बाद हम देखेंगे क्या लिखा है, आपके किस्मत में क्या होने वाला है, आपकी किस्मत की और क्या कह रही हैं, आपकी किस्मत किस तरह से पितृपक्ष आपको अपना आशीर्वाद देने वाले हैं, किस तरह से आपके जीवन में कुछ नया होने वाले हैं।
देखिए फर्स्ट नंबर जिन्होंने भी चूज करा है।
आर्थिक मूल्य नहीं होता, लेकिन इसकी वजह से हम अपने आसपास के सभी लोगों का दिल जीत सकते हैं। संयम की वजह से हमारी शक्ति बढ़ती है। मुश्किल समय में यही शक्ति हमें सफल बना सकती, इसलिए संयम, धैर्य हमेशा बनाए रखें। तो चलिए अब बता देते हैं अगले तीन दिनों में आपको कौन सी गलतियां करने से बचना है, क्या कुछ आपको सावधानी रखना है, आपको अगले तीन दिनों में और कौन सी गलतियां हैं जो आप बार बार दोहरा रहे हैं, जिस वजह से आपको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम और डिफिकल्ट कंडीशन आपके साथ क्रिएट हो रही है। तो देखिए, सबसे पहले तो इस समय अगर किसी विशेष प्रयोजन को लेकर कोई कर्ज लेने की योजना बन रही है तो एक बार उस पर बहुत अच्छे से विचार विमर्श कर लें कि कर्ज आप चुका पाएंगे या नहीं, अन्यथा इस कर्ज को लेने के बाद आप और मुसीबत में पड़ सकते हैं। तो जो भी कर्ज आप ले रहे हैं, लोन ले रहे हैं, किसी से ब्याज पर पैसा ले रहे हैं, अगर किसी खास कार्य को करने के लिए या आपका कुछ कर्जा चुकता करने के लिए आप और कर्ज ले रहे हैं तो बहुत ही सोच समझकर लीजिएगा। परिस्थितियों को बहुत ही धैर्यपूर्वक सुलझाने की जरूरत है। अपने विरोधियों की गतिविधियों को भी नजरअंदाज न करें। व्यवसाय में आपकी कार्यप्रणाली आपको बेहतरीन करने की जरूरत है। लक्ष्य पूरा करने में आपको जरूर सफलता मिलेगी। इसके साथ देखिए, कभी-कभी मनमर्जी और आपका ओवर कॉन्फिडेंस से, इस वजह से आप धोखा भी खा सकते हैं। धन संबंधी मामले की दिन की शुरुआत में ही आप इन्हें निपटा लें। दोपहर बाद परिस्थितियां कुछ प्रतिकूल हो सकती हैं। विद्यार्थी ऑनलाइन गतिविधियों में बिल्कुल भी अपना समय नष्ट न करें। इसके साथ देखिए, अकारण ही कुछ तनाव जैसी स्थिति उत्पन्न होगी।
खर्च करते समय बजट का आपको विशेष ध्यान रखना है। किराएदार संबंधी मामलों में वाद विवाद की स्थिति बन सकती है। गुस्से और आवेश पर आपको काबू रखना होगा। साथ ही यह समय थोड़ा संभल कर चलने का है। किसी भी प्रकार की बाहरी गतिविधियों में आवाजाही से परहेज रखें, क्योंकि फायदा नहीं होगा, बल्कि समस्या ही आएगी। बेतहाशा खर्चा बढ़ने से इसका असर आपके सुकून और नींद पर भी पड़ेगा। दूसरों की नकारात्मक गतिविधियों में रुचि न लें। ध्यान रखें कि बैठे बिठाए आप किसी मुसीबत में भी पड़ सकते हैं। बच्चों, समस्याओं को नजदीकी व्यक्ति के साथ शेयर करने से विचार विमर्श द्वारा उचित समाधान आपको मिल सकता है। किसी भी नकारात्मक प्रवृत्ति के व्यक्ति से आपकी योजनाएँ शेयर न करें, अन्यथा आपके लिए मुसीबत खड़ी हो सकती है। मनोनुकूल कोई काम न बनने से धैर्य और शांति बनाकर रखें। किसी की आर्थिक मदद आपको करनी पड़ सकती है। अपने अंदर अति आत्मविश्वास और स्वार्थीपन है, जो मतलबी जो चीज है आपके अंदर सेल्फिश जो है, इस भावना को न उपजने दें। व्यर्थ के आरोप प्रत्यारोप जैसी बातों से दूर रहें। इससे ऊर्जा नष्ट होने के अलावा और कुछ हासिल नहीं होगा। अपनी आर्थिक योजनाओं को भी क्रियान्वित करने में बिल्कुल ध्यान न दें। इस बात का विशेष ध्यान रखें। बिजनेस में प्रतिस्पर्धा जैसी स्थिति बनी रहेगी। चिंता न करें, सफलता मिलना तय है। बिजनेस बढ़ाने के लिए किसी के साथ साझेदारी का प्लान भी आपका अच्छा है। नेगेटिव परिस्थितियों से घबराएँ नहीं तथा उनकी योग्यता पर विश्वास रखें। समय अपनी योजनाओं को क्रियान्वित करने में कुछ मुश्किलें आ सकती हैं। किसी के साथ रुपए पैसे को लेकर वाद विवाद की स्थिति उत्पन्न न होने दें। कोई भी निर्णय जल्दबाजी में न लें। सोच समझकर धैर्यपूर्वक तरीके से अच्छी तरह से व्यवस्थित निर्णय लें। व्यर्थ के झंझट में न पड़ें। कोई लक्ष्य आपके हाथ से निकलता हुआ नजर आ रहा है। बात करें अगर अगले तीन दिनों की है तो अगले तीन दिनों में दोस्तों आपको पॉजिटिव बने रहना है और पॉजिटिव बनने के साथ ही घर का वातावरण शांत रखना है। लड़ाई झगड़े कलर्स में आपको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट होगी। इससे आपका माइंड जो आपको मानसिक तनाव उत्पन्न करवाएगा और साथ ही जो मानसिक तनाव उत्पन्न होता है तो नेगेटिविटी बहुत ज्यादा हावी होती है। नेगेटिविटी हावी होती है तो क्रोध, निंदा, आलोचना, ईर्ष्या, लालच ऐसी बुरी आदतें हमारे अंदर घर कर जाती हैं। ये चीजें कहीं ना कहीं हमारा पतन धीरे धीरे करती हैं। तो इन चीजों का विशेष ध्यान रखना है हमें कि नेगेटिविटी हमारे अंदर उपज नहीं हो जाए और अपने लक्ष्य के लिए योजना बनाएँ, आगे बढ़े। कोशिश करें किसी भी कार्य में हड़बड़ी बिल्कुल न करें। बहुत ही सोच समझकर धैर्य रखते हुए, संयम रखते हुए कार्य को आगे बढ़ाने की कोशिश करें।
जिन्होंने भी सेकंड नंबर चूज करा है उनके लिए देख लेते हैं क्या कह रहे हैं Tarot card.
काम के लिए मानसिक रूप से तैयार होने में अभी आपको वक्त लगेगा, क्योंकि मेंटली बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हो रहे हैं। बेचैनी बढ़ रही है, घबराहट बढ़ रही है, हर काम से डर लग रहा है, रिस्क लेने से डर लग रहा है, किसी भी कार्य में हाथ डालने से आपको डर लगता है, हर चीज में आपको बेचैनी महसूस होती, क्योंकि बहुत ज्यादा सोचते हैं आप। बहुत सोच सोचना चाहिए, अच्छे बुरे पहलू को सोचे, विचार करें। लेकिन बहुत ज्यादा सोचने की जो आदतें हैं वह भी कहीं ना कहीं हमारे लिए दिक्कत खड़ी कर सकती है। करियर को नई दिशा देने के लिए प्रयत्न शुरू करें। एक से अधिक आर्थिक स्रोत बना पाना भी संभव हो सकता है। आपके लिए अपने नेतृत्व कौशल का ठीक से उपयोग करके काम को आगे बढ़ाने की कोशिश करें। जिन करीबी लोगों में विवाद हुए हैं उन्हें दूर करने में आपका बड़ा सहयोग हो सकता है। परिवार की गलतफहमियां आपकी वजह से दूर होंगी। इस कारण आप घर में सुख शांति रख पाएंगे। घर में सुख शांति रहेगी तो आपका माइंड ऑटोमेटिक क्रिएट होगा। अपने कार्य क्षेत्र में प्रगति करते समय अन्य रुकावटों का सामना करना पड़ेगा, लेकिन ये रुकावटें आपके व्यक्तित्व को और बेहतरीन बनाने में आपकी मदद करेगी। आपकी ओर कोई व्यक्ति आकर्षित हो सकता है। भविष्य में आप भी व्यक्ति के लिए आकर्षित होते हुए नजर आएंगे। खुद के विचारों की वजह से आप अपने लिए तकलीफ बढ़ाते हुए नजर आ रहे अहंकार से बचने की कोशिश करें। अपनी भावनाओं को समझने की कोशिश करें। आसान मार्ग और सही मार्ग दोनों में फर्क समझने की कोशिश करें। करियर संबंधी निराशा से बचें। कोई भी निर्णय जल्दबाजी और भावुकता में नहीं लेना है। किसी भी फैसले को लेते समय उसके अच्छे और बुरे पहलू पर पहले विचार कर लें। किसी परिजन का आपके कार्यों में हस्तक्षेप आपकी कार्य प्रणाली में रुकावट डालने का कार्य करेगा। इसलिए जहां तक कोशिश हो अपने कार्यों में किसी थर्ड व्यक्ति को इन्वॉल्व न करें। कोई अशुभ समाचार आपको मिलने वाले हैं। कहीं ना कहीं किसी रिलेटिव के यहां कोई दूर का रिलेटिव हो सकता है। वहां से आपको किसी का शोक संदेश मिल सकता है। उसे सुनकर आपके दिमाग में सिर्फ एक ही बात आएगी कि अरे ये व्यक्ति तो कल तक अच्छा था, इसके साथ ऐसा कैसे हो गया। कहीं ना कहीं ऐसी दो बड़ी खबरें आएंगी जो आपको विचलित कर देगी, आपको बेचैन कर देगी। ये हो सकता है आपके दूर के रिश्तेदार हों, ये हो सकता है आपका बहुत पुराना फ्रेंड हो, ये हो सकता है आपका कोई सगा संबंधी हो, या फिर ये आपका पड़ोसी भी हो सकता है। इसलिए दोस्तों, किसी से भी बात करें तो बिल्कुल विनम्रता से करें, अच्छे से करें, व्यवहारिक बनकर करें। किसी को भी बुरा शब्द ना बोलें, किसी से भी लड़ाई झगड़े, वाद विवाद न करें, क्योंकि देखिए अभी हम नहीं जानते किसका कितना समय लिखाएं। लेकिन अगर जिस व्यक्ति से झगड़ा कर ले भगवान न करे तो उसे लंबी उम्र आयु दे भगवान।
लेकिन हो सकता है आपके झगड़े के कुछ समय बाद उस व्यक्ति के साथ कुछ अनहोनी हो गई तो आपको हमेशा यही अफसोस होगा कि यार मैंने उससे झगड़ा क्यों करा, मैंने इसको ऐसा क्यों बोला। हमेशा आपको अफसोस होगा, लेकिन कुछ नेगेटिव लोग तो इतना तक सोच लेते कि अच्छा हुआ चला गया। देखिए, कभी भी किसी व्यक्ति के मरने के बाद उसकी बुराई ना करें, चाहे कोई भी व्यक्ति एक्स वाई जेड आप उसने आपके साथ कितना ही बुरा कहा हो, लेकिन उस व्यक्ति के बारे में कभी बुराई नहीं करनी चाहिए जो व्यक्ति मर चुका हो, जो व्यक्ति स्वर्गलोक जा चुका हो, क्योंकि ऐसे व्यक्तियों की बुराई करते हैं तो वह बुराई कहीं ना कहीं हमारे पल्ले ही पड़ती है, क्योंकि वह व्यक्ति तो भगवान की शरण में चला गया है, उसने तो अपने कर्मों का भोग भोग लिया। आप उसे कुछ भी बोले, वह उसके पल्ले तो नहीं जाने वाला, वह उसके हिसाब में तो नहीं जाने वाला, क्योंकि उसका हिसाब तो क्लियर हो चुका है। अब जो आप कर रहे हो वह कहाँ जाएगा? कहीं ना कहीं तो बैठेगा, तो वह पूरा के पूरा आपके पलड़े में पड़ता है। जो व्यक्ति जिंदा रहता है, आप उसकी बुराई करते हैं तो आधा उसके पक्ष में पड़ता है, आधा आपके पक्ष में पड़ता है। लेकिन जब व्यक्ति मर जाता है और अगर आप उसकी बुराई कर रहे हो तो वह पूरा के पूरा आपके पलड़े में पड़ जाता है। इसीलिए कभी भी किसी की भी बुराई न करें। इसी के साथ देखिए, दिन की शुरुआत जो होगी आपकी बहुत अच्छी रहेगी। महत्वपूर्ण कामों पर आप ध्यान दें। लक्ष्य पाने में आपको लोगों की मदद मिलेगी। कुछ स्थितियां आपको बदलती हुई नजर आ सकती हैं। आपको ऐसा लगेगा जैसे कि परिस्थितियां हाथ से निकल रही हैं, लेकिन अगर आप धैर्य रखेंगे, संयम रखेंगे तो आप इन समस्याओं पर काबू पा सकते हैं। घर परिवार के कार्य में अत्यधिक बिजी रहेंगे, स्वयं पर आप ध्यान नहीं दे पाएंगे। मामा पक्ष के साथ वाद विवाद की स्थिति बन रही है तो थोड़ा ध्यान रखें।